सो हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि आप कैसे ज़ारचीवर ऐप की मदद से किसी भी zip file को कैसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, zip file को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, अपने किसी भी zip file में कैसे पासवर्ड को ऐड कर सकते हैं। अगर आप किसी भी पासवर्ड प्रोटेक्टेड फाइल को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो उसको कैसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, फाइल को कैसे Compress कर सकते हैं, अलग अलग फाइल्स को कैसे मैनेज करें और रीनेम कैसे करें, और भी बहुत कुछ हम लोग आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। और अगर आपने मेरी आवाज़ को पहली बार सुना है तो मैं बता दूँ, मैं हूँ विवेक मिश्रा और आप देख रहे हैं vivek's editorial. तो चलिए आज के इस वीडियो को चालू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ज़ारचीवर ऐप को ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल गया है। यहाँ पे मेरे पास बहुत सारे फोल्डर्स हैं, जितने भी ऐप्स हैं वो सबके सेपरेट फोल्डर्स हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको डाउनलोड्स का फोल्डर्स मिलता है, डॉक्यूमेंट्स का फोल्डर मिलता है, और यहाँ पे फिल्मोरा को लिखा है जो मेरे पास ऐप्स है, और यहाँ पे एक फॉन्ट्स का फोल्डर है जिसमें मैं सारे फॉन्ट्स को यहाँ पे कलेक्ट करके रखता हूँ। तो अभी मैं आपको सभी चीज़ बताऊँगा कि कैसे मैं इसको मैनेज करता हूँ, कैसे ये सब बनाता हूँ, तो ये सब चीज़ हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले तो हम लोग जान लेते हैं, अगर मैंने क्रोम से कुछ भी चीज़ डाउनलोड किया, जैसे कि कोई एपीके डाउनलोड किया, तो उसको हम लोग ढूंढेंगे कहाँ से। तो हम लोग को मालूम नहीं कि हम लोग को वो चीज़ कहाँ पे मिलेगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आपको एक सर्च बार का ऑप्शन मिलता है ऊपर, तो हम लोग यहाँ पे टैप करते हैं। तो यहाँ पे टैप करने के बाद आपको जिस ऐप को भी यहाँ पे ओपन करना है तो वो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे। जैसे कि मुझे ओपन करना है काइन मास्टर, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ काइन मास्टर। तो चलिए मैंने काइन मास्टर लिख दिया। अब इसके बाद हम लोग सर्च में टैप करते हैं। तो सर्च में टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च होके आ चुका है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको जस्ट टैप करता हूँ। तो इसको टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग को बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला तो इंस्टॉल, इंस्टॉल दबाने से मैं इसको इंस्टॉल कर सकता हूँ। तो अभी तो फिलहाल ये इंस्टॉल है। व्यू, मैं इसको व्यू कर सकता हूँ। अगर मान लीजिए मेरे पास इमेज है तो मैं इसको व्यू कर सकता हूँ। तो ये इमेज तो नहीं है तो व्यू में मैं टैप नहीं करूँगा। तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद अगर ये zip file है तो एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, तो ये zip file भी नहीं है। तो इसके बाद ये टेस्ट किस लिए है, ये टेस्ट मान लीजिए मैं इसमें कुछ पासवर्ड अप्लाई करके रखा हूँ तो ये उसलिए है। तो ये फिर इसके बाद हम लोग को Compress का ऑप्शन मिलता है। तो ये Compress के ऑप्शन के बारे में भी मैं अभी आपको बता दूंगा। फिर इसके बाद इन्फॉर्मेशन है, तो हम लोग इन्फॉर्मेशन में टैप करते हैं। तो इन्फॉर्मेशन में टैप करने के बाद आपको यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन इसके दिख जाते हैं, कौन सा वर्जन है, क्या कोड है इसका, इसमें क्या स्टोरेज सोर्स यूज़ किया गया है, ये कितने एमबी का है, लास्ट ये कब मॉडिफाइड हुआ था। तो अभी हम लोग ओके में टैप कर देते हैं फिलहाल। फिर इसके बाद हम लोग इसको फिर से टैप करते हैं। तो इसको टैप करने के बाद हम लोग को नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है कॉपी का। यहाँ से हम लोग इसको कॉपी कर सकते हैं और किसी भी सेपरेट फोल्डर में इसको ला सकते हैं। तो अभी फिलहाल तो मैं इसको अभी नहीं बता रहा। फिर इसके बाद कट मिलता है, डिलीट मिलता है और शेयर मिलता है। तो कट करने के बाद हम लोग इसको कट कर सकते हैं और शेयर में मैं टैप करता हूँ। तो शेयर में टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सअप वगैरह खुल जाता है या फिर किसी भी ऐप में हम लोग शेयर कर सकते हैं। तो अभी तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, ओके। फिर इसको टैप करते हैं हम लोग। तो शेयर वाले ऑप्शन को हम लोग समझ लिए, डिलीट दबाने से तो ये डिलीट हो जाएगा। फिर इसके बाद हम लोग को कट का ऑप्शन मिलता है। तो कट के ऑप्शन से क्या होगा, कट के ऑप्शन की मदद से मैं यहाँ से इसको कट कर दूंगा, यानी कि यहाँ से डिलीट कर दूंगा और किसी फोल्डर में इसको ला दूंगा जहाँ पे ये पेस्ट हो जाएगा। पर लेकिन जो ये वाला सोर्स है यहाँ से ये कट हो जाएगा। फिर इसके बाद कॉपी का ऑप्शन मिलता है। तो ये कॉपी का ऑप्शन मैं थोड़ी देर बाद एक्सप्लेन करता हूँ। तो अभी फिलहाल हम लोग चलते हैं Compress में। तो मैं Compress में टैप करता हूँ। तो Compress वाले ऑप्शन में आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ से हम लोग Compress कर सकते हैं।
तो Compress वाले ऑप्शन में जाने के बाद हम लोग यहाँ से zip file बना सकते हैं। तो यहाँ पे क्रिएट आर्चिव का आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से हम लोग फाइल को रीनेम भी कर सकते हैं, zip file बनाएंगे, इसमें पासवर्ड भी एंटर कर सकते हैं। तो अगर मैं चाहूँ तो इसमें पासवर्ड एंटर करूँ या फिर ना करूँ। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जो काइन मास्टर प्रो वीडियो लिखा है तो इसको तो मैं हटा देता हूँ। तो अगर मान लो आपको पर्सनल ब्रांडिंग करना है अपना, यानी कि अपने चैनल का, तो जैसे कि मेरे चैनल का नाम है vivek's editorial, तो मैं यहाँ पे वो लिख दूंगा vivek's editorial. तो अभी तो मैं फ़िलहाल विवेक्स लिख देता हूँ और इसके बाद लिख देता हूँ काइन मास्टर, जिससे लोगों को लगे कि ये मेरे चैनल से ही प्रोवाइड किया गया है। तो और किसी चैनल का ब्रांडिंग नहीं आता है अगर आप कहीं और से डाउनलोड करके किसी और को प्रोवाइड करते हैं। तो कंप्रेशन लेवल में हम लोग क्या करते हैं, इसको हमेशा अल्ट्रा रखना है। फिर इसके बाद जो आर्ची फॉर्मेट है वो हम लोग को जिप में रखना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जिप में रखा है, ओके। फिर इसके बाद जो इंस्क्रिप्शन है वो भी वैसी रहने देना है जैसा ये पहले से है। फिर इसके बाद आप चाहो तो इसमें पासवर्ड भी एंटर कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके वीडियो का वॉच टाइम बढ़े और लोगों को आप बोल सके कि अगर आपको पासवर्ड जानना है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, तो ये आप उस बेसिस में बना सकते हैं। और भी मैं बहुत सारे वीडियो बनाऊंगा फ्यूचर में, तो मैं यही वीडियो को रिकमेंड करूंगा। तो ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, इससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे जो कि आपको ज़ारचीवर में मेनली आते हैं। तो इसमें मैं पासवर्ड टाइप कर सकता हूँ, जैसे कि मैं अभी यहाँ पे लिख देता हूँ वन टू थ्री फोर, ओके। फिर इसके बाद जो यहाँ पे लिखा है delete source files after compression, तो मुझे तो इसको डिलीट नहीं करना है जो ये सोर्स फाइल है, तो अभी फ़िलहाल तो मैं इसको ओके कर देता हूँ, ठीक है। तो ओके दबाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइल not found. तो अब ये क्यों हुआ इसका रीज़न तो अभी मुझे भी फ़िलहाल नहीं पता, हम लोग अभी दूसरे ऐप के साथ ट्राई करते हैं। तो अभी फ़िलहाल तो मैं इसको एक बार टैप करता हूँ। तो इसको टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन है, मैं कॉपी के ऑप्शन में टैप करूँगा। तो उससे पहले मैं आपको बैक लेके चलता हूँ और बैक ले जाने के बाद मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। मान लीजिए आपको सभी ए पी केस को मैनेज करना है कि ये एक ही फोल्डर में रहना चाहिए, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ ऊपर आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, हम लोग इसमें टैप करते हैं। तो इसमें टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्रिएट का ऑप्शन मिलता है, तो हम लोग क्रिएट के ऑप्शन में टैप करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग न्यू फोल्डर में टैप करते हैं। तो न्यू फोल्डर में टैप करने के बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ए पी के फोल्डर। तो ए पी के फोल्डर में मैं इसको मैनेज करके रखूँगा सभी ए पी के फाइल्स को। तो अभी मैं ओके कर देता हूँ। तो इसको ओके करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ए पी के फोल्डर के नाम से एक फोल्डर बन के आ चुका है। तो मैं इसमें टैप करता हूँ। तो इसमें टैप करने के बाद मैं इसमें क्या करता हूँ, इसमें प्लस करना चाहता हूँ तो मैं प्लस आइकन में टैप करता हूँ। तो यहाँ पे मैं फोल्डर में जाता हूँ। तो यहाँ न्यू फोल्डर में हम लोग एक और फोल्डर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं न्यू फोल्डर को ही ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसके फोल्डर के अंदर एक और फोल्डर ऐड हो चुका है। फिर इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ये सर्च बार में जाते हैं। तो यहाँ सर्च बार में आने के बाद हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं इनशॉट। तो चलिए मैंने यहाँ पे इनशॉट लिख दिया, अब मैं इसको सर्च करता हूँ। तो इसको सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक इनशॉट ऐप आ चुका है। फिर मैं इसको टैप करता हूँ। तो इसको टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन है, तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ। तो इसको कॉपी करने के बाद आप देख सकते हैं ये पूछ रहा है कि आपको किस फोल्डर के अंदर कॉपी करना है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, जो हम लोग का ए पी के फोल्डर था हम लोग इसको वहीं पे कॉपी कर लेते हैं। तो ए पी के फोल्डर को मैं सेलेक्ट करता हूँ। तो ए पी के फोल्डर को सेलेक्ट करने के बाद मैं चाहूँ तो न्यू फोल्डर के अंदर जाके इसको कॉपी कर सकता हूँ। तो मैं तो इसमें बैक चलता हूँ अभी फ़िलहाल। फिर इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक आइकन दिख रहा है, ये पेस्ट का ऑप्शन है, तो मैं इसमें टैप करता हूँ।
तो इसको पेस्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक पेस्ट हो चुका है। फिर इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इसको एक बार टैप करता हूँ। तो इसको टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन मिलता है। तो ये तो पहले से ही एक्सट्रैक्ट है, इसमें एक्सट्रैक्ट करने का ज़रूरत नहीं है हम लोग को। तो यहाँ पे हम लोग Compress टू जिप में जाते हैं। तो Compress टू जिप में जाने के बाद आप देख सकते हैं जिप में Compress हो चुका है। हम लोग इसको जिप में Compress करके इसके एमबी को भी लो कर सकते हैं। जैसे ये 40 एमबी का था तो आप देख सकते हैं अभी 36 एमबी का हो चुका है। इसमें पासवर्ड प्रोटेक्ट नहीं है ये, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें पासवर्ड प्रोटेक्शन लिंक बनाने के लिए हम लोग इसमें टैप करते हैं। तो इसमें टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे Compress का ऑप्शन है, तो हम लोग Compress के ऑप्शन में टैप करते हैं। तो Compress के ऑप्शन में टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं कस्टमाइज़ करने के। तो इसका फॉर्मेट तो हम लोग जिप रखेंगे यहाँ पे, तो ये जिप ही रहने देते हैं हम लोग। कंप्रेशन लेवल इसका आपको 100 रखना है हमेशा। तो यहाँ से हम लोग इसका चाहो तो रीनेम कर सकते हो फाइल को। तो ये तो मैंने आपको अभी बताया था, तो यहाँ से मैं अभी लिख देता हूँ इनशॉट ऐप। तो चलिए मैंने यहाँ पे इनशॉट ऐप लिख दिया। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे पासवर्ड ऐप कर देता हूँ 1234, ओके। तो आप देख सकते हैं Compress होना चालू हो चुका है। तो अभी हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं इसके Compress होने तक। तो चलिए इसी के साथ ये Compress हो चुका है। इसके Compress होने के बाद हम लोग क्या करते हैं, इसमें टैप करते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं एक मिस्ट्री का आइकन है, यानी कि क्वेश्चन मार्क का। तो हम लोग इसमें टैप करते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट here में टैप करते हैं। तो एक्सट्रैक्ट here में टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रिप्लेस का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग रिप्लेस में टैप कर देते हैं और इसके बाद हम लोग इसके पासवर्ड को यहाँ पे टैप कर देते हैं। तो 1234 मैं लिख देता हूँ। तो इसी के साथ हम लोग का फाइल सक्सेसफुली एक्सट्रैक्ट हो चुका है। अभी तो आपको यहाँ पे फ़र्क नहीं दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ पे इनशॉट ऐप पहले से ही प्रेजेंट है। फिर इसके बाद मान लीजिए आप क्रोम से कुछ भी डाउनलोड करते हैं और आपको नहीं पता कि उसका नाम क्या था, तो आप नाम नहीं पता तो आप उसका कुछ नहीं कर सकते, आप उसको सर्च करके भी नहीं पा सकते। तो अब आपको वो मिलेगा कहाँ से? तो अभी हम लोग बैक चलते हैं। तो बैक चलने के बाद हम लोग को क्या करना है, आपके फ़ोन में एक फाइल मैनेजर के नाम से एक ऐप रहता है, तो हम लोग को उसमें जाना है। जैसे कि मेरा वन प्लस का डिवाइस है तो मैं इसमें जाता हूँ फाइल मैनेजर में। तो फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक रिसेंट का ऑप्शन मिलता है, तो हम लोग रिसेंट में जाते हैं। तो आप देख सकते हैं रिसेंट में आने के बाद जो भी मैंने रिसेंटली डाउनलोड किया है वो यहाँ पे अपीयर हो जा रहा है। तो मैं इनशॉट ऐप में जाता हूँ अभी फिलहाल, तो इसको मैं थोड़ा देर तक होल्ड रखता हूँ। तो होल्ड रखने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, तो हम लोग इसमें जाते हैं। तो थ्री डॉट के ऑप्शन में जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे रीनेम का भी ऑप्शन मिलता है। आप चाहे तो अपने फाइल मैनेजर से भी रीनेम कर सकते हैं। तो अभी तो फिलहाल मैं क्या करता हूँ, शेयर में टैप करता हूँ, तो शेयर में कंटिन्यू करता हूँ मैं। तो यहाँ पे आपको ज़ारचीवर ऐप का ऑप्शन मिलता है, तो हम लोग ज़ारचीवर वाले ऐप को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़ारचीवर ऐप में ओपन हो चुका है। फिर इसके बाद हम लोग इसके पासवर्ड को यहाँ से टाइप कर सकते हैं 1234, ओके। फिर इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे Compress होना चालू हो चुका है। अभी तो फिलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। तो ये zip file था नहीं, अगर ये zip file होगा तो डायरेक्ट ये आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा और then ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। तो अभी तो फिलहाल मैं इसको नो कर देता हूँ। तो मुझे उम्मीद है आपको ये पार्ट समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट आ रहा है तब भी तो आप मुझे Instagram में फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मुझे डीएम करके पूछ सकते हैं। तो हम लोग स्क्रीनशॉट वगैरह शेयर करके अच्छे से डिस्कस कर पाएंगे। तो अभी तो मैं फिलहाल इसको कैंसिल करता हूँ, ओके। तो मुझे उम्मीद आपको ये समझ आ गया। अभी हम लोग बैक चलते हैं।
फिर इसके बाद मान लीजिए आप किसी भी इमेज को डाउनलोड करते हैं तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो इमेज का भी सिंपल वही फंडा है कि आपको वहीं पे जाना है, जो फाइल मैनेजर है वहाँ पे किसी भी इमेज को सेलेक्ट करना है, वहाँ शेयर में जाना है और ज़ारचीवर में शेयर कर देना है। तो शेयर करने के बाद हम लोग को डाउनलोड वाले में आ जाना है, यानी कि तो चलिए मैं आपको फिर से वहाँ पे लेके चलता हूँ। ओके, हम लोग फिर से यहाँ पे आ चुके हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, किसी भी इमेज को सेलेक्ट करते हैं। तो जैसे कि मेरा ये वाला इमेज था तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ थ्री डॉट में जाता हूँ, शेयर में टैप करता हूँ और यहाँ पे ज़ारचीवर वाले ऐप में शेयर कर देता हूँ इसको। तो चलिए मैंने इसको ज़ारचीवर में ओपन कर लिया है। तो मैं चाहूँ तो इसमें पासवर्ड भी एंटर कर सकता हूँ जिससे यहाँ पे कंप्रेस हो जाए। तो अभी तो मैं इसको ऐसे ही ओके कर देता हूँ। तो जो यहाँ पे ये अपने आप एक्सट्रैक्ट कर लेता है। यहाँ पे अगर आप पासवर्ड प्रोटेक्टेड नहीं है तो अगर आप पासवर्ड प्रोटेक्टेड है कोई भी फाइल तो आपको यहाँ पे पासवर्ड टाइप करना पड़ता है। तो यहाँ से ये कंप्रेस वगैरह हो जाता है आसानी से। फिर इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इसमें रीनेम कैसे करना है। तो जैसे कि मैं ये वाले फोल्डर को सेलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रीनेम का ऑप्शन मिलता है। तो रीनेम में मैं टैप करता हूँ। तो रीनेम में टैप करने के बाद मैं यहाँ से फाइल को रीनेम कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ऐसी trial A B C D, okay. तो इसको ओके करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे बन चुका है। तो अभी आपको ये नीचे मिलेगा जहाँ पे टी से चालू होगा, तो और नीचे मुझे जाना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे ट्रायल ए बी सी डी मिलता है। तो इस नाम से ये सेलेक्ट हो चुका है। तो इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे आपको एक zip file मिलता है जो मैंने अभी फ़िलहाल बनाया था शेयर करके। तो अभी मैं इसमें टैप करता हूँ और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट here में टैप करता हूँ। तो यहाँ पे रिप्लेस दबा देता हूँ मैं। ओके, रिप्लेस हो चुका है। तो इस तरीके से आप इसमें मैनेज कर सकते हैं। अगर कोई नया zip file है तो आप उसको अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। तो अभी फ़िलहाल तो मैं बैक चलता हूँ। तो चलिए इसी के साथ हमने सभी टॉपिक को कवर कर दिया है। अगर आपको अभी भी डाउट आ रहा है तो अभी मैं आपको एक और चीज़ करके बता रहा हूँ जिससे आपका डाउट पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ, अब क्रोम में जाता हूँ। तो क्रोम में जाने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ डाफॉन्ट डॉट कॉम। तो चलिए मैंने यहाँ पे डाफॉन्ट डॉट कॉम लिख दिया है। फिर इसके बाद मेरा इंटरनेट अभी ऑन नहीं है फिलहाल, तो मैं इसको यहाँ पे ऑन कर देता हूँ अभी। तो चलिए मैंने यहाँ पे अपनी इंटरनेट को ऑन कर लिया। फिर इसके बाद मैं रीलोड में टैप करता हूँ। तो आप देख सकते हैं रीलोड होके आ चुका है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, किसी भी फॉन्ट को डाउनलोड कर लेता हूँ यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। फिर मैं ओपन में टैप करता हूँ। तो ओपन में टैप करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ओपन हो चुका है। आपको यहाँ ऊपर ही भी मिल जाएगा, यहाँ नोटिफिकेशन बार में भी आ जाता है। तो अगर आप चाहो तो इसको रिसेंट वाले ऑप्शन के थ्रू भी ओपन कर सकते हो जो आपको फाइल मैनेजर में मिल जाता है। तो अभी फ़िलहाल मैं इसको होल्ड रखता हूँ। तो होल्ड रखने के बाद मैं कॉपी में टैप करता हूँ। Then इसके बाद जो हम लोग का फोल्डर है हम लोग उसमें जाएंगे। तो यहाँ पे जो एरो वाला ऑप्शन है हम लोग इसमें जाते हैं। तो यहाँ एरो वाले ऑप्शन में आने के बाद जो हम लोग के फोल्डर है वो सभी फोल्डर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो इसी तरीके के प्रोसेस को आपको रिपीट करना है। तो यहाँ पे अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ नीचे मेरा फॉन्ट का एक फोल्डर है तो मैं उसमें जाता हूँ। तो फॉन्ट्स के फोल्डर में मैं सभी फॉन्ट्स को सेव कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग को पेस्ट का ऑप्शन मिलता है तो मैं पेस्ट में टैप करता हूँ।
तो आप देख सकते हैं ये जो यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्रेस हो चुका है, यानी कि डी कंप्रेस हो चुका है। तो ये zip file में था, तो इस तरीके से यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाता है और देन मैं इसको यूज़ कर पाता हूँ। तो इसी तरीके से आपको ज़्यादा चिंता करने की बात नहीं है। और अगर अभी भी आपको कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे Instagram में फॉलो कर सकते हैं। तो Instagram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे मुझे जाके फॉलो कर दीजिए और वहाँ पे मुझे डीएम करके कुछ भी सवाल पूछ सकते हैं, जिसके ऊपर मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा या फिर सिंपली आपको वहीं पे एक्सप्लेन कर दूंगा। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं और मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल में नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वो बेल नोटिफिकेशन के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक तुरंत पहुँच जाए। तो चलिए आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Yeah. Yeah. Yeah.